So, hey guys, welcome to my new video So guys, fine यहाँ पर आचुका है, Redmi 9 Prime के अंदर एक नहीं अपडेट जो है मियो है 12.5.3.0 का एक latest Indian stable update और इस अपडेट को हम अपने डिवाइस के अंदर इंस्टाल कर चुके है और आच इस वीडियो के अंदर हम इस अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं यह अपडेट अभी आपेडिया में किस तरीके से इंस्टाल कर सकते हैं और साथ में यह अपडेट कब तक पब्लिक रोल आउट होने वाले है सबी इंडियन यूजर्स के लिए उसके बारे में बात करेंगे और यहाँ पर इस अपडेट में आपको क्या निया देखने को मलता है और इसके हिडन फीचर को किस तरीके से अनेबल करना है और साथ ही में यह जो वेजिट्स है ना इनको होम स्क्रीन में कैसे एड करना है इन सबी चीदों के बारे में आज इस वीडियो में बात करने वाल है तो आउब आपको आज की वीडियो पसंद आया और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना मत बूलना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना तो माई नेम इस शार महाजन, यो बजमा चानल, लेस्ट गेस्ट स्टाड़ेड तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इस नए अपडेट के बारे में जो आया है हाली में रेड्मी 9 प्राइम के लिए तो आप देख सकते हो यह है MIUI 12.5.3.0 का एक अपडेट और यहां पर इस अपडेट के अंदर आपको लेटेस्ट जैनवरी 2022 का सिकूर्डी पैस देखने को मलता है जो आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन के उपर और अगर हम आल स्पिक्स में जाएं तो फाइली आपर 4 प्लस 1 GB करके शो करने लगा है पहले यह शो नहीं करता था बट अब यह फाइली शो करने लगा है कि मेमरी एक्स्रेंशन फीचर होन उनी के बाद आपकी जो टोटल रहम है वो 5 GB की हो जाती है तो यह यहां पर बहुत ही माइनर बग था बट हां इसको फिक्स कर दिया गया और और काफी जादा शूपर स्मूध यह अपडेट आपको दिखने को मिलता है कोई भी लैग कोई बी जडर यह कोई मतलब आपको अपको स्लाइट फील होता है ना कि हां लैक कर रहा है फ्रेम डॉप आ रहा है ऐससच कुछ भी आपको फेल नहीं होगा काफी स्मूध यह आप आपको अपडेट दिखने को मिलता है इस चाओमी की तरफ से रेड्मी 9 फ्राइंट ली और हां अगर आप यह बॉल पेपर पसंद कर रहे हो ना तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जैसी आप डिस्क्रिप्शन को ओपन करोगे तो वहां पर बॉ जाके जॉइन करो वहां पर OTA link मिल जाएगा और recovery room मिल जाएगी बड़ जादता लोगों को अभी issues face हो रहे हैं कि वह बीटा करके एक error आता है जिससे यहां पर यह room इंस्टॉल नहीं हो रही है तो उसके पीछे का reason बताता हूँ कि यह update नहीं पाइलेट यूजर्स के लिए रिलीज हुआ है तो अभी यहां पर सब लोग इसको इंस्टॉल नहीं कर सकते दूसरी चीज की यह update है यह भी partial release हुआ है तो सबको यह देखने को नहीं मिला है बहुत ही कम लोग है मेरे टेजी हम चैनल पर जिसको यह update देखने को मिला है उसके साहसाथ यहां पर इस update को इं हम बात करते हैं कि यह जो budgets है ना यह किस तरीके से अपने Redmi 9 Prime के MIUI 12.5.3.0 के update में अनेबल कर सकते हो without root तो देखिए simple से 4 फाइल आपको इंस्टॉल करनी है जिसका link आपको मिलेगा telegram चैनल पे और description में वो 45 links आपको मिलेंगे description box में जैसे link पर click करोगे telegram channel open होगा और वो 4 आपको इंस्टॉल करनी है अब जब आप यह चार फाइल इंस्टॉल कर लेते हो प्ले से activity launcher करके app को इंस्टॉल करना है और उसको open करना है और सभी setup complete करना है ठीक है तो यह अब open हो रही है इसको मैं open होने देता हूं उसके बाद मैं मिलता हूं तो फाइल यहाँ पर activity launcher यहा आपको लिखना है home activity home activity आपको लिखना पड़ेगा activity home activity लिखने के बाद आपको यहाँ पर दो आप वाल दिखाई देंगे second पर पर आपको पिकर business home page picker home activity करके यह एक option दिखने को मिलेगा इस option पे आपको क्लिक नहीं करना है सिंप्ली three dots पर क्लिक करना है और create shortcut पर क्लिक कर देना है जैसी आप यह create shortcut पर क्लिक कर दोगे इस तरीके के हैं आपर यह shortcut create हो जाएगा और इस shortcut पर open करने के बाद आप simply directly अपने home screen के अंदर ही widgets डाल पाओगे और यह सबी चीजें तभी आप कर पाओगे जब वह चार फाइस आप इंस्ट्रॉल करोगे जिसका लिंक आपको description में दिखने को मिलेगा हमारे तो यह बहुत बड़ी चीज बहुत बड़ा issue जो एड नहीं हो पाता था वो मैंने fix भी कर दिया है तो यह trick कैसी लगी यह भी जरूर बताना और एक बार apply जरूर करना काफी मजा आएगा आपको इस process को अपना कर और अपने device को थोड़ा और अच्छा दिखाने के लिए ठी आपको देखने को मिल जाएगा और ओटी अपडेट भी फिर पब्लिक रिलीज कर दिया जाएगा तो उसके ओपर भी हम वीडियो बना देंगे बाकि कुछ दिनों के अंदर रिवीडियो भी आने वाली है तो वह देखना मत बूलना क्योंकि उसमें मैंने इस अप्डेट का डिटेल रिवीव बताए तो वह भी खाफी जल्द आ जाएगी कुछ दिनों के अंदर तो वह देखना मत बूलना बागी यह थे आज की वीडियो जिसमें हमने बात करी है सब्डेट के बारे में और भी छोटे मोटे चेंजिस हैं जिसको मैं कवर करूंगा रिवीव वीडि